नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो दुनिया भर में होने वाली कई सारे सम्मेलनों के बीच में जिस सम्मेलन का सभी को इंतजार था वो हाल ही में कंडक्ट किया गया। हालांकि ये वाला जो समिट हुआ था ये एक वर्चुअल समिट था और दोनों देशों के नेताओं ने यहाँ पर ये कहा कि अगर ये समिट आमने सामने होता तो और भी बेहतर होता। बट खैर हमारे लिए ये सम्मेलन काफी रेलेवेंट बन जाता है from two points of view. Firstly because हम लोग India से हैं, किस तरीके से यूएसए और China के बीच में बातचीत हो रही है ये India के ऊपर काफी सारी रैमिफिकेशंस भी लेकर आता है। सेकंड, हमारे UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी रेलेवेंट बन जाता है कि ये जो Xi Jinping और Joe Biden की समिट हुई है इसमें बेसिकली क्या-क्या स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, क्या कोई जॉइंट स्टेटमेंट यहाँ पे इशू किया गया है या फिर नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करेंगे इन सभी चीजों के बारे में। I am sure आपने कई सारी वीडियोस देखी जरूर होंगी, लेकिन उन सभी वीडियोस में आपने बेसिकली देखा होगा कि किस तरीके से इस तरह की बातें हो रही थी कि China ने यूएसए को चेतावनी दी कि आप Taiwan की इंडिपेंडेंस को लेकर बेसिकली आग से खेल रहे हैं। लेकिन मेरा मुद्दा इस पर्टिकुलर वीडियो में इन सेंसेशनलिस्ट चीजों से हटकर थोड़ी सी उन चीजों पे होने वाला है कि बेसिकली क्या-क्या स्टेटमेंट्स दोनों देशों के जो लीडर्स हैं उनके द्वारा यहां पर दिए गए थे। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा मुझसे जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Right, सबसे पहली बात तो आपको बता दूं कि ये वाला जो समिट था ये बेसिकली ये पहल ली गई थी US के प्रेसिडेंट के द्वारा। The US president took the initiative for the summit in sync with America's concerns that it should try to prevent military engagement with China. कई सारे दुनिया भर के ऑब्जर्वर्स, कई सारे दुनिया भर के एक्सपर्ट्स ये कह रहे थे कि जो ट्रंप के प्रशासन से चलता आ रहा ट्रेड वॉर था, व्यापार का युद्ध था, वो शायद आगे जाकर China के साथ एक मिलिट्री एंगेजमेंट में तब्दील हो सकता है। और इसी कंसर्न को प्रिवेंट करने के लिए, इसी कंसर्न को एड्रेस करने के लिए जो US के करंट प्रेसिडेंट हैं मिस्टर Joe Biden, उन्होंने ये पहल ली कि हम लोग यहां पर China के साथ सीधी बातचीत करते हैं। और ये वाला जो आपका समिट हुआ था, this was the first summit, even though it was a virtual summit since Biden had assumed office. President Biden of the USA and Chinese President Xi Jinping met for three and a half hours on Tuesday. This was the first virtual bilateral meeting of the two leaders since Biden had assumed office. और इसमें Biden ने बेसिकली ज्वाइनिंग किया था from the White House and Xi Jinping ने यहाँ पे ज्वाइनिंग किया था from the Great Hall in Beijing. यहाँ पर इस पूरे साल में जब से Joe Biden ने अपने राष्ट्रपति के पद को संभाला है तब से दो बार इनके बीच में ऑलरेडी टेलीफोन फोन कॉल हो चुकी है, लेकिन किसी प्रकार की फॉर्मल समिट नहीं हुई थी। वो वाली फॉर्मल समिट अब यहां पर होल्ड करी जाई, जा चुकी है। क्या हुआ उस समिट में उसको जान लेते हैं।
ऐसा मान लीजिए कि दोनों के दोनों लीडर्स जो हैं वो बेसिकली अपनी ही एक दिशा पकड़ के बैठे हुए थे। दोनों के दोनों लीडर्स ने अपनी ही जो कहानियां थी उनको यहाँ पे पेश किया। Biden spoke about the various violations of the human rights by China. आपको मालूम होगा जो उइघुर मुस्लिम्स को लेकर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन को लेकर ऑलमोस्ट पूरा साल सुर्खियों में रहा, इस साल भी पिछले साल भी उस चीज को लेकर बाइडन ने यहाँ पे बातचीत करी। ये जो पूरा का पूरा आई एम श्योर आपने सुना होगा जो जिंगजियांग का इलाका है वहां पर जो उइगुर मुस्लिम्स के साथ China के द्वारा ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुई हैं उनके बारे में बातचीत करी। दूसरे नंबर पर बाइडन ने यहाँ पे बीजिंग की ट्रेड पॉलिसी को लेकर भी बातचीत करी। President Biden also raised concerns about the PRC's practices in Xinjiang, उसके बाद तिब्बत एंड उसके बाद हांगकांग के इलाके में आपने सुना होगा हांगकांग के इलाके में किस तरीके से China के द्वारा एक ड्राफ्ट नेशनल सिक्योरिटी लॉ पेश किया गया। मैं सारी की सारी चीजों को बहुत ही ब्रीफली मेंशन कर रहा हूं बिकॉज इनको लेकर हमने सेपरेट वीडियोस किसी ना किसी रूप में डेफिनेटली बनाई हुई है, उनको जाकर आप लोग देख सकते हैं। और एक बड़े लेवल पर इन्होंने मानव अधिकारों के हनन की बातचीत करी किस तरीके से China उस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसके बाद जब बात करते हैं कि बीजिंग की ट्रेड पॉलिसी को लेकर इन्होंने कहा he was clear about the need to protect the American workers and the industries from the PRC's unfair trade and the economic practice. इन्होंने क्लियरली बोला कि जिस तरीके से यहां पर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China की ट्रेड और इकोनॉमिक प्रैक्टिसेस चल रही हैं उनसे हमें हमारे अमेरिकी वर्कर्स को बचाना काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इन्होंने ये भी डिस्कस किया the importance of a free and the open Indo Pacific and communicated the continued determination of the USA to uphold commitments in the region. देखिए दोस्तों, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है मैं आपको बताना चाहता हूं। बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि बाइडन ने ये मुद्दे उठाए, बाइडन ने ट्रेड पॉलिसी को लेकर मुद्दा उठाया, बाइडन ने उसके बाद free and open Indo Pacific को लेकर मुद्दा उठाया। ये तीन मुद्दे थे जो कि Joe Biden की लिस्ट में थे, जो कि उनको उठाने थे, इन्होंने यहां पर मेंशन किए। Free and open Indo Pacific की जब बात करते हैं तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की इन्होंने बात करी and safe overflight to the region's prosperity की भी बात करी। तो ये जो चीजें हैं ये सारे के सारे कीवर्ड्स हैं जो कि आपके आंसर्स में कहीं ना कहीं दिखने चाहिए। इसके बाद बात आती है किस तरीके से Xi Jinping का स्टेटमेंट यहाँ पे सामने आया। उन्होंने क्या कहा, बाइडन ने बाय द वे इसको लेकर मुद्दा उठाया, बाइडन ने इस मुद्दे पे बातचीत करी, लेकिन बाइडन ने इसको बहुत ही डिप्लोमेटिक तरीके से यहाँ पे हैंडल किया। उन्होंने कहा USA remains committed to the one China policy guided by the Taiwan Relations Act, the three joint communiques and the six assurances. लेकिन साथ ही में इन्होंने ये भी बोल दिया कि अगर कल को मान लीजिए Taiwan स्ट्रेट के अक्रॉस जाकर China किसी तरीके से यूनिलेटरल एफर्ट्स करता है या फिर स्टेटस को को चेंज करता है, उस केस में हम लोग उस चीज का काफी स्ट्रांग ऑपोजिशन कर सकते हैं। आज से एग्जैक्टली सवा महीने पहले की बात है जब भी बाइडन ने कहा था कि अगर Taiwan के खिलाफ यहाँ पे अटैक होता है तो यूएसए जो है वो Taiwan को ही सपोर्ट करेगा, बिकॉज Taiwan और China के बीच में जो तनाव है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। नाउ इस पर्टिकुलर चीज को लेकर Xi Jinping के द्वारा जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं वो भी रेलेवेंट है कि China बेसिकली राइट नाउ जो चल रही जियोपॉलिटिकल।
पूरा का पूरा सिनेरियो है उसमें किस चीज को इंपॉर्टेंस देता है। प्रेसिडेंट Xi Jinping ने अपने पार्ट में कहा कि सबसे पहले तो कई सारे अलायंसेस बन चुके हैं दुनिया भर में, जिसकी वजह से यहाँ पर एक तरीके से डिविजन्स और ग्रुपिंग्स क्रिएट हो चुकी हैं। इन्होंने यहाँ पर नंबर वन मेंशन किया क्वाड की ग्रुपिंग को, जिसमें कि India, यूएसए, जापान और, अ, आपका ऑस्ट्रेलिया है, और साथ में इन्होंने ऑकस को भी मेंशन किया जो कि ऑस्ट्रेलिया, यूके और US के बीच में है, जो कि बेसिकली न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स को डिलीवर करने की बात हुई है टू दी ऑस्ट्रेलिया। तो इन दो ग्रुपिंग्स को लेकर इन्होंने बात करी, जिस चीज को लेकर China बिल्कुल भी, अ, जो है यहाँ पर खुश नहीं है। इसके बाद इन्होंने Taiwan वाला जो पॉइंट है उसको उठाया कि we are patient and we are willing to strive for the prospect of peaceful reunification, but China will have to take resolute measures if Taiwan independence separatist forces provoke, compel और even cross the red line. और इसी पर्टिकुलर चीज पे उन्होंने कहा कि अगर आप लोग Taiwan का मुद्दा यहाँ पे उठाते हैं, it is like playing with fire and if you play with fire you will get burned. ये वाला आपका चेतावनी थी जो कि China के द्वारा डायरेक्टली Xi Jinping के द्वारा यहाँ पर दी गई थी। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स काफी रेलेवेंट हैं, बेसिकली शो करता है कि किस कंट्री के लिए प्रायोरिटी क्या है। बाइडन की प्रायोरिटीज ऑब्वियसली काफी ब्रॉड हैं एज कंपेयर टू जो Xi Jinping की प्रायोरिटीज हैं। इन्होंने यहाँ पर काफी बड़े-बड़े मुद्दों की बात करी। अगर बात करें कि क्या यहाँ पर किसी तरीके का जॉइंट स्टेटमेंट इशू किया गया, तो जी नहीं, ना तो किसी प्रकार का कोई अग्रीमेंट, ना किसी प्रकार का कोई जॉइंट कम्युनिके है जो कि यहाँ पे इशू किया गया। The meeting was an opportunity to keep the communication lines open according to the White House statement. Biden ने यहाँ पर कुछ बातें कही। इन्होंने कहा कि हमें हमारी कंट्रीज के बीच में कंपटीशन को मेंटेन करना चाहिए, लेकिन हमें उसे कॉन्फ्लिक्ट में नहीं बदलना चाहिए। साथ ही में Xi Jinping ने कहा कि हमें यहाँ पर बातचीत करनी चाहिए वगैरह वगैरह। ये सब चीजें बेसिकली क्या हैं, ये आपकी फॉर्डर टॉक है जो कि मेरे हिसाब से ज्यादा यहाँ पे मायने नहीं रखती हैं। जो बड़े मुद्दे हैं हमने डिस्कस कर लिए हैं। ये एक टर्निंग पॉइंट क्यों माना जा रहा है? बिकॉज टर्निंग पॉइंट इसलिए है क्योंकि इसके पहले जो आपकी मीटिंग हुई थी वो अलास्का में हुई थी मार्च में, जब दोनों देशों के जो अधिकारी थे उनके बीच में काफी कड़वाहट सामने आई। इन्होंने basically public exchange of accusations किया। China ने अमेरिका के ऊपर कोई और एक्यूजेशन लगाए, अमेरिका ने China के ऊपर कोई एक्यूजेशन लगाए, लेकिन उस हिसाब से देखा जाए तो ये वाली जो मीटिंग थी ये काफी बढ़िया मीटिंग थी, बिकॉज इसमें एटलीस्ट कुछ ना कुछ बातचीत तो सामने आई है और यहाँ पे केवल एक दूसरे के ऊपर आरोप नहीं लगाए गए हैं। अब अगर बात करें कि इस पूरी की पूरी चीज को India किस प्रकार से देख रहा है, सबसे पहली बात तो India भी एक काफी बड़ी रीजनल पावर बन चुका है और अगर India कल को एस्पायर करता है सुपर पावर बनने के लिए तो India डेफिनेटली ऐसी मीटिंग्स को बहुत ध्यान से फॉलो करता है। और यहाँ पर US China की जो मीटिंग है वो इसलिए भी इंपॉर्टेंट बन जाती है बिकॉज India और China के बीच में चल रहा है सीमा पे गतिरोध, जिसका अभी तक कोई समाधान सामने नहीं आया है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि न्यू दिल्ली जो है वो क्वाड का पार्ट है और यूएसए के साथ हमारे डिफेंस के रिलेशंस काफी बेहतरीन चल रहे हैं काफी लंबे अरसे से, इसीलिए जो भी यहाँ पे डेवलपमेंट्स होती हैं उनको India काफी क्लोजली वॉच करता है। कोई मेजर डेवलपमेंट क्योंकि समिट में सामने नहीं आई, इसीलिए India के ऊपर फिलहाल बहुत बड़ा इसका कोई इंपैक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर कुछ मेजर होता है तो उस केस में India भी यहाँ पर डायरेक्टली इन्वॉल्व होती है। ठीक है, मोर इंपॉर्टेंटली दोनों के दोनों जो US के प्रेसिडेंट्स है, अगर हम ट्रंप की बात करें या बाइडन की बात करें, उन्होंने दोनों ने ही China को एज अ स्ट्रेटेजिक राइवल यहाँ पे देखा है। तो इसीलिए यहाँ पर एक इंटरनेशनल रिलेशंस में पॉलिसी होती है, पॉलिसी ऑफ ट्रायंगुलेशन, जिसमें कि India उस ट्रायंगल का एक कोना है जो कि यहाँ पर अपने आप को काफी अहम मानता है और इनफैक्ट अहम है भी, because जो चीजें यूएसए और China के बीच में हो रही हैं वो कहीं ना कहीं India को भी सीधे रूप से अफेक्ट करती हैं। रिपीट करूंगा, क्योंकि अभी तो कोई बहुत मेजर डेवलपमेंट नहीं हुई है, India के ऊपर इसका कोई बहुत बड़ा प्रभाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि Unacademy आपके लिए लेकर आया है 3 दिन का स्पेशल इवेंट नवंबर 20 से 22, जिसमें कि चैंपियंस कॉन्क्लेव में आपके साथ कई सारे Toppers, एजुकेटर्स और ब्यूरोक्रेट्स जुड़ने वाले हैं। आपके पास आने वाले कई सारे सवाल हैं जिनके जवाब आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। इसके अलावा Unacademy स्पेशल ऑफर लेकर आया है 18 से 24 नवंबर तक, जिसमें कि अगर आप लोग आइकॉनिक जीएस लेते हैं तो आपको इसमें 12 महीने का ऑप्शनल फ्री मिलेगा, 2 साल के साथ 2 साल का ऑप्शनल, 3 साल के साथ 3 साल का optional completely free of cost available करवाया जाएगा। इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जाएगी। इसमें ध्यान रखिए, कोई भी आपको कोर्स परचेज करना है दोस्तों तो आपको यूज करना है मेरा कोड ANIUPSC। इसके कई सारे फायदे हैं। आपको सबसे पहले तो मिलेगी मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। कई सारे बैचेस इसमें शुरू होने वाले हैं और मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.